हेलो स्टूडेंट्स, लॉकडाउन का टाइम है। सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो टॉपिक आज के टाइम पे हो रखा है वो है पैसा। आपने पैसे के बारे में सुना होगा कि जेब में पैसे ख़त्म हो गए हैं, एक फूटी कौड़ी नहीं बची है। मैं बहुत सारे पैसे कमाना चाहता हूँ, मैं ऐसी एक जॉब करना चाहता हूँ जिसमें पैसे बहुत सारे हों और काम कम करना पड़े। तो ऐसे ही बहुत सारे सेंटेंसेस होते हैं जिनका आप यूज़ अपनी लैंग्वेज में करते हैं हिंदी भाषा में, उनको कैसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया जाता है या फिर कैसे आप एज it is उनको अपनी लैंग्वेज में यूज़ करते हैं when you are speaking English. तो इन्हीं सब बातों का जवाब लेकर आपके पास इस वीडियो में आए हैं, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरी देखिएगा। I Rahul Kumar welcome you to my YouTube channel technotech vidya and let's go to the topic. तो अपने पहले सेंटेंस की तरफ चलते हैं। ये जो सेंटेंसेस आपके पास मैं लेकर आया हूँ, ये सेंटेंसेस आपने बहुत बार लोगों से सुना होगा इन्हें बोलते हुए। आप इन सेंटेंसेस को जैसे आपको बताया जा रहा है एज it is अपनी इंग्लिश लैंग्वेज में यूज़ कर सकते हैं। तो पहले सेंटेंस की तरफ हम चलते हैं। मेरे पास पैसे की तंगी चल रही है। ये यूजुअली आपने देखा होगा लोगों को बोलते हुए। इसको कैसे बोलते हैं? I am hard this time. Next is मैं कंगाल हो गया, जेब में फूटी कौड़ी नहीं है। I am bust, I am bust. कंगाल होने को बोल सकते हैं बस्ट। नेक्स्ट है मैं जेब में फूटी कौड़ी नहीं है। I don't have even single penny. Penny कहा जाता है फूटी कौड़ी को। नेक्स्ट है हमारे पास मुझे जल्दी ढेर सारा पैसा कमाना है। ये एक ऐसा सेंटेंस है जो आपने खुद भी शायद कभी ना कभी यूज़ किया होगा। तो आप इसको किस तरह से इंग्लिश में बोलते हैं? I want to earn money like anything. आपको एनीथिंग के बारे में पहले भी प्रीवियस वीडियो में बहुत बार बताया जा चुका है कि एनीथिंग का हम यूज़ करते हैं when the circumstances goes beyond the limit. जब आपकी ऐसी कोई स्थिति आती है कि लिमिट से क्रॉस कर जाती हैं चीज़ें, या फिर आप ऐसा कुछ करना चाहते हैं जो बियॉन्ड the limit होता है, तब आप वहाँ पर एनीथिंग का यूज़ करते हैं। और कैसे करते हैं यहाँ पर? I want to earn money like anything. मुझे कम तनख्वाह मिलती है। ये शिकायतें तो आपको हमेशा होती ही रहती हैं, कम तनख्वाह मिलती है। तो आप इसको बोलते कैसे हैं ये भी सीख लेते हैं। I get chicken feed salary. I get chicken feed salary. मुझे बहुत अच्छी तनख्वाह मिलती है। ये बहुत कम लोग बताते हैं, हालांकि मिलती बहुत लोगों को है, फिर भी हम इसे सीख लेते हैं। मुझे बहुत अच्छी तनख्वाह मिलती है। I get handsome और गुड सैलरी आप कह सकते हैं, हैंडसम भी कह सकते हैं, गुड भी कह सकते हैं। I get handsome salary. वो लोग मुझे बहुत कम पैसा देते हैं। आप कहीं जॉब करते हैं तो उनके बारे में आपने कभी ऐसा कहा हो कि वो लोग मुझे बहुत कम पैसा देते हैं, या फिर किसी ने भी कहा हो ऐसा, तो आप इसे किस तरह से आप इंग्लिश में बोलते हैं वो देखते हैं। They give me paltry amount. बहुत कम पैसे को हम कहते हैं पैल्ट्री। पैल्ट्री का सिनोनिम हम कह सकते हैं इनसफिशिएंट।
नेक्स्ट है हमारे पास, मैं ऐसा काम करना चाहता हूँ जहाँ तनख्वाह ज़्यादा हो और काम कम हो। तो यूजुअली सभी की इच्छा ऐसी ही होती है कि तनख्वाह हमें ज़्यादा मिले और काम कम करना हो, तो ऐसी जॉब को कहते हैं सिनेक्योर जॉब। सिनेक्योर जॉब तो हम कहते हैं इसको english में I want a sinecure job. Sinecure के सेंस ये होता है कि लाइक आपको अगर एक एग्जांपल बताया जाए कि लाइक, तो ये हो सकता है कि आपके नाम के बगैर वहाँ पर काम नहीं चल रहा है और आपका काम भी वहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं है, तो यानी कि आपके नाम की वैल्यू है बस। तो यहाँ पर हम उसको कहते हैं सिनेक्योर जॉब। मुझे घर का लोन चुकाना है, तो देखिए जब घर के ऊपर लोन लिया जाता है तो उसको एक स्पेशल टर्म से बुलाया जाता है, हम कहते हैं उसको I need to pay off mortgage. क्या बोलते हैं हम इसको? Mortgage. प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान दीजिएगा, mortgage. I need to pay off my mortgage. अब आप इसको टाइम के अकॉर्डिंग भी बता सकते सकते हैं, टाइम बता सकते हैं कि अगले दस सालों में, अगले पाँच सालों में, तो इसके साथ आप इसे बता सकते हैं। तुम बहुत खर्च करते हो, जो खर्च करने वाले होते हैं उनको लेविश भी कहा जाता है। You are a big spender, you are a big spender. तुम बहुत कम खर्च करते हो, तो खर्च तो करते हैं लेकिन कम खर्च करने वाले होते हैं, तो उन्हें कहा जाता है you are more frugal, you are more frugal. Next है, बस खर्च पूरा हो जाता है। देखिए ये जो सेंटेंस है, इस सेंटेंस को आप यूजुअली तब बोलते हैं जब आपसे ये पूछा जाता है कि आप कितना कमा लेते हो, आपकी सैलरी कितनी है, तो आप इसका जवाब ये इस तरह के सेंटेंसेस से देते हैं, बस खर्च पूरा हो जाता है। Just make and meet, just make and meet. उसका सब डूब गया। अब आपने कहीं पर कोई चीज़ लगाई थी, अपनी कोई सेविंग्स थी वो आपने लगाई, तो वो अगर पूरी की पूरी आपकी लॉस में चला जाता है तो आप उसे किस तरह से बोलते हैं कि उसका सब डूब गया, ही कम्प्लीटली वाइप्ड आउट। ये मैक्सिमम शेयर मार्केट वगैरह में जब आप investment करते हैं तो ये टर्म वहाँ पर यूज़ की जाती है। नेक्स्ट है, मेरे क्रेडिट सीमा ख़त्म हो गई है, क्रेडिट कार्ड की सीमा ख़त्म हो गई है, तो हम इसे कहते हैं सीमा ख़त्म होने को कहते हैं मैक्स्ड आउट या फिर मैक्स आउट कहते हैं। My credit card is maxed out, my credit card is maxed out. Next is, वह कर्ज चुकाने के लायक नहीं बचा। जो कर्ज चुकाने के लायक नहीं बचता है उसे बैंकरप्सी कहते हैं, बैंकरप्ट कहा जाता है उसको। तो यहाँ पर हम कहते हैं he is declared bankrupt, he is declared bankrupt. तो ये कुछ सेंटेंसेस हैं जो आप money से रिलेटेड चीज़ों में यूज़ करते हैं, आप इन्हें english लैंग्वेज में यूज़ कर सकते हैं कर सकते हैं जब आप english speaking करते हैं आपकी लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आएगा।
सो होप आपको video पसंद आई है और जो उसमें वोकैब यूज़ की गई है सेंटेंसेस के अंदर आपको वो भी बहुत पसंद आई होगी। तो अगर आपको video पसंद आई है तो आप video को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अगर आप नए हैं चैनल पर तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको video की नोटिफिकेशन टाइम टाइम से मिलते रहें। तो अगली video में आपके लिए एक और टॉपिक लेकर आएंगे, तब तक के लिए गुड बाय।